Pluto के नए high definition images आ चुके हैं जिन्होंने कुछ ऐसे खुलासे किये जिसे देखकर NASA वाले completely shock है जरा इस image को देखिए ये हैं वो structures जो crabs अपने अंडे देने के लिए पूरे beach पर बनाते हैं So that, उनके बच्चे अंडों से बाहर निकलते ही तुरंत पानी में खाने की तलाश में भाग सके Now, keeping that in mind, जरा अब इन structures पर थोड़ी सी नजर डालना जो खुद NASA के New Horizons Space Probe ने Pluto की बरफीली सतय पर capture किये आप यहाँ पर देख सकते हो, यह खूब हूँ, crab holes से mail खाते हैं And you know what's the weird part? NASA के अनुसार, Pluto के जिस region में यह structures दिखे हैं Exactly, उसी जगे पर Pluto का almost सारा liquid पानी बरफ के नीचे छुपा हुआ है So क्या Pluto की कड़कती थंड में भी कोई केकडों जैसी मजबूथ कवच वाली प्रजाती पनप रही है? Well, NASA वालों ने अपने New Horizons Mission के तहट Pluto के कई ऐसे high definition photos खीचे हैं, जो कुछ इसी तरफ इशारा कर रही है Like जरा इन images को भी देखो ये Pluto के वातवरण की तस्वीर है, जो NASA के अनुसार बिना किसी volcanic eruption के भी जहरीली gases से भरती जा रही है Which is kind of similar to Earth as well, यहाँ पर भी 2 centuries में इंसानी गतिविद्यों ने तेजी से वातवरण को जहरीली gases से भर दिया So all in all, Pluto दूर से जितना शान्त हमें नजल आता है, शायद वो उतना शान्त बिलकुल नहीं है In fact, जब मैं इसके सभी images को देख रहाता ना, तब मुझे एक weird सी image मिली And it was this ये चुपा रुस्तम है arrow caught, एक snowman के shape का asteroid जो Pluto के पीछे चुपा था हलाकि NASA के अनुसार ये कोई साधरन सा asteroid नहीं है, बलकि एक प्रकार का time capsule हो सकता है क्योंकि asteroids usually ऐसे shape के नहीं होते So आखिर, Pluto अपने अंदर और ऐसे कितने राज छुपा कर बैठा है Well, the only way to find out is हम एक-एक करके उसके सभी mysterious images को decode करे और सच्चाई की जड़ तक पहुँचने की कोशिश करे कि Pluto हमेशा से NASA के लिए एक बहुती curiosity वाला विशेर आ है क्योंकि 2006 से पहले हमारे पास जो Pluto की सबसे clear pick थी न, वो कुछ ऐसी दिखती थी यानि कि हम literally Jupiter और Saturn के moons के बारे में Pluto से ज्यादा जानते थे और इसलिए 2006 में NASA ने specially Pluto को study करने के लिए एक space probe launch किया called the New Horizons इस probe का mission था basically जतना जल्दी हो सके Pluto के करीब पहुँच कर Pluto के high definition images NASA को भेजना और उनके जरीए Pluto की सतय और उसके वातावरन की पूरी कहानी पृत्वी वासियों को बया करना और अब अपने 9 सालों के लंबे सफर के बाद ये घड़ी finally आ चुकी है New Horizons ने eventually Pluto की पहली clear तस्वीर NASA को भेजी और उस तस्वीर के मिलते ही it was clear NASA नहीं observe कि Pluto की सतय पर एक बड़ा सा दिल के आकार का एक चिक NASA plateau region है और Sputnik Planum जो Pluto के बाकी सर्फेस के मुकाबले बस अभी अभी बना है Like literally वो इतना recently बना है कि आप कह सकते हो हम जब बंदरों से इंसान में विक्सित हो रहे थे तब simultaneously Pluto पर ये दिल बन रहा था और यही वज़े नासा वाले मानते हैं कि Pluto बाकी के बंजर प्लानेट के मुकाबले प्रिथवी से ज्यादा मेल खाता है क्योंकि जैसे ही New Horizons ने Pluto के इस दिल पर थोड़ा सा और जूम किया और उसकी तस्वीर ली तो उन्होंने देखा कि ये दूर से एकदम चिकना और प्लेन दिखने वाला रीजन असल में ऐसे बरफीले polygonal structures से भरा हुआ है जो structures actually में उस simple process से बने हैं जो हम अपने घर के fridge में भी replicate कर सकते हैं Just to give you an idea, अगर आप अपने ice tray में पानी भरके उसे अपने freezer में एक साल के लिए छोड़ देते हो तो आप notice करोगे कि एक साल के बाद उसमें रखा ice एकदम से गायब हो जाएगा अब यह इसलिए होता है क्योंकि लंबे समय के लिए fridge में रखी बर्फ बगेर पानी बने सीधा भाब बनकर evaporate हो जाती है जिसे scientifically sublimation process कहते हैं और यही वो process है जो Pluto के उस दिल जैसे structures में massive polygons और crab holes जैसे अजीव structures बना रहा है अब इस sublimation process का एक और एक example dry ice है तो dry ice को जैसे ही आप बहार निकालोगे वो liquid में convert नहीं होता वो सीधा gas बनकर evaporate हो जाता अब यहाँ पर एक study के अनुसार जैसे आज से 66 million साल पहले एक बड़ा सा meteoroid प्रित्वी से आके टकराया था उसी तरह आज से करीब 10 million साल पहले possibly एक बड़ा सा object Pluto से भी टकराया था लेकिन क्योंकि Pluto सुरच से कोसो दूर स्तित है और majorly nitrogen ice से बना हुआ है तो unlike प्रित्वी जहाँ पर आज उस impact crater में पानी भरा हुआ है crab holes और polygons जैसे अजीब से shapes में कार्फ करते हुए उपर उड़ गया well अगर ये theory accurate है तो yes Pluto का ये weird दिल जैसे दिखने वाला sputning planum उसमें मौझूद weird structures और Pluto का thick atmosphere इन सभी चीजों के लिए natural चीजे जिमेदार है और वो है nitrogen ice की भाब सो ऐसे में हमें केकडों जैसे दिखने वाले और behave करने वाले aliens को शायद टाटा बाइबाइ बुलना पड़ सकता है सो शायद ऐसे में Pluto वाकई में उतना ही बंजर है जितने बाकी के हमारे solar systems के planets except कुछ चीजें वहाँ पर अभी भी sense नहीं बनाती like nitrogen से बनी बरफ सफेद होती है yet इस image के basis पर NASA का कहना है कि Pluto का moon Charon originally red नहीं था उसे सफेद Pluto ने एक लाल रंग के compound से coat किया है दरसल NASA के अनुसार जब New Horizons probe Pluto के थोड़ा और करीब पहुँचा तो उसे Pluto के एकदम plain, brightest spot, Sputnik, Planum के बिलकुल बगल में उसका सबसे खुरदूरा, darkest spot, ठुल हूँ Macula नज़र आया कि जब उन्होंने इस spot की chemistry को थोड़ा detail में study किया तो उन्हें इस dark spot में nitrogen ice के अलावा भारी मातरा में methane और ethane जैसे hydrocarbons के slot भी नज़र आया तो according to NASA, Pluto जब अपनी weird orbit के चलते, कुछ time के लिए Neptune की orbit के अंदर आकर orbit करने लगता है तो सूरज की गर्मी इन hydrocarbons को tholins नाम के एक reddish compound में बदल देती है और Pluto की कमजोर gravity के वज़े से यही लाल tholins पहले उसके खुद के atmosphere में mix होकर उसे pollute करके जहरीला बनाता है और फिर बगल में घूम रहे शेरॉन पर भी जाकर deposit हो जाता है याने कि यह सब इसी तरफ इशारा कर रहे है कि Pluto पर जो कुछ भी हो रहा है वो सब कुछ natural causes है पर let's hold on a second for here और यह काफी विचित्र fact है क्या आपने कभी सुना है कि प्रित्वी पर या किसी दूसरे प्लानेट पर gravity uneven है Well, University of California Santa Cruz के एक lead researcher Professor Francis Nemo ने जब NASA के New Horizons से मिले images को study किया तब उन्हें Pluto के surface पर कुछ ऐसे cracks और faults दिखे जो बता रहे थे कि Pluto के Sputnik Planum region में gravity uneven है And yes, not magnetic field, not atmosphere, बलकि gravity uneven है So Professor Francis Nemo के अनुसार, Pluto का IC dill Sputnik Planum एक ऐसी खास जगे पर स्थित है जहांके mass में अगर 19-20 का भी फर्क हुआ तो already tilted Pluto और भी ज्यादा tilt हो सकता है क्योंकि एक ऐसी खास जगे है जहांसे हम अगर opposite side के और एक imaginary line draw करे तो वो line सीधा Pluto के moon Charon से जाकर मिले ऐसे imaginary line को astronomers Tidal Axis कहते है जिसमें जरा से बदलाव से पूरे planet का rotation ही बदल जाता है और ये Professor Francis Nemo ने computer simulations के जरिये verify भी किया है उनका analysis ये कहता है कि Pluto जो currently sleeping position में rotate कर रहा है वो originally पृत्वी और बाकी planets की तरह ही more or less सीधा खड़ा होकर rotate करता था पर फिर जब eventually Sputnik Planum के impact crater में चीज़े भरने लगी तब वहां का mass unevenly बढ़ने की वज़े से पूरा का पूरा Pluto Sputnik Planum के दिशा में 120 degrees तक लुड़क गया अब कई सारी previous theories कहती है कि Sputnik Planum में भारी चीज़े और कुछ भी नहीं बलकि सिर्फ nitrogen ice है लेकिन प्रोफेसर निमो का कहना है कि nitrogen ice अकेले इतना भारी नहीं होता कि वो पूरे Pluto को एक तरफ tilt कर दे ये सिर्फ तभी possible हो सकता है अगर Sputnik Planum के nitrogen ice से बनी सतैक के नीचे एक liquid पानी से भरा हुआ ocean मौजूद है और यही वज़े थी कि मैंने शुरुवात में ऐसा क्यू कहा था कि Pluto काफी हद तक हमारे पृत्वी के तरह ही है इन फाक्ट एक recent simulation ने तो ये तक बताया कि उसके समुंदर का सबसे deepest point हमारे मरियाना ट्रेंच से तस गुना ज्यादा गहरा होना चाहिए जो उनके अनुसार किसी time capsule की तरह काम करेगा और हमें Pluto और हमारे solar system के बनने की पूरी कहानी के बारे में बतायेगा दरसल आरोकॉर्ट को स्टडी करना ये पूरी space industry में शायद वो इकलौता ऐसा mission होगा जो space probe के launch होने के बाद decide हुआ था launch से पहले NASA को पता ही नहीं था कि वो exactly है क्या New Horizons के launch के बाद Pluto के अलावा और कौन से objects को study किया जा सकता है ये जानने के लिए जब NASA Hubble Space Telescope से दूसरे objects को observe कर रही थी तब उन्हें Pluto के पास एक लंबा सा feared सा object नजर आया और उन्होंने उसे भी लगे हातों study करने का फैसला लिया पर arrow caught तक पहुँचना इतना असान नहीं था New Horizon ने जब 2015-16 में Pluto की study complete की तब literally उसके तीन साल बाद ही वो arrow caught तक पहुँच पाए और फिर वो उसके images निकालने शुरू किये अब इसे अगर आप थोड़ा ध्यान से देखोगे न तो you'll notice कि ये normal asteroid से काफी different है ये ऐसा दिखाई देता है मानो किसी alien spaceship के दो modules हो इसके कुछ key highlights ये है कि ये दिखने में red color का है इसकी सतय एकदम चिकनी और plane है और इन सबसे उपर ये actually मैं किसी asteroid से collide नहीं बलकी fuse हुआ था क्याने की इसका मतलब समझ रहे हो हमारे solar system के बाहरी किनारों पर collisions जैसे simple processes भी उस तरह से नहीं होते जैसे हम Mars और Jupiter के बीच मौजूद asteroid belts में देखते है and this just shows कि हम अपने खुद के solar system के बारे में कितना कम जानते हैं और यहीं वज़े कि NASA AeroCot को solar system का एक time capsule मानती है जो हमें अपने solar system के इतिहास के बारे में बहुत कुछ बता सकता है अब NASA इन इतिहास के पन्नों को कैसे और कब खोलता है ये तो समय बताएगा फिलाल के लिए New Horizons in Images से Pluto जिसका nature अब तक unknown था उसके बारे में साइन्टिस्टों को काफी interesting जानकारी देख चुका है और अब तक की हमारी हिस्ट्री में New Horizons Pluto के करीब जाने वाला पहला और आखरी spacecraft सावित हुआ है इसके अलावा जो दूसरा ऐसा mission NASA ने launch किया था वो वालजर था जो Pluto को बस दूर से ही बाई-बाई करकर निकला था और उस mission में NASA वालों ने हमारे ताज महल से लेकर पाकिस्तान के traffic lights के जैसे 116 images aliens को भीजे थे अब ताज महल और पाकिस्तान का traffic light aliens को क्यो भीजा गया एक detailed वीडियो में already cover किया है तो आप यहाँ पर click करके उस वीडियो को check out कर सकते हो बहुती interesting वीडियो है और आपको बहुत कुछ interesting जानकारी जानने मिलेगा आज के वीडियो के लिए बस इतना ही friends अगर इससे अपको कुछ भी नया सीखने मिला एक like जो ठोकना और get set fly science channel को subscribe कर लो see you next time till then as always stay curious keep learning and keep growing Jai Hind